पती ने यूवक पर लगाया पत्नी को भगार ले जाने का आरोग। खबर गढ़वा जीला के केतार प्रखंट साई है। पती का कहना है कि उसकी पत्नी किसी दूसरे यूवक से फोन पर बात करते पकड़ी गई थी। केतार थाना छेतर अंतगत खोनहर गाओ निवासी दीपक कुमार गुपता पिता गोपी सा ने 24 वर्षिय पत्नी ललिता देवी की 20 सक्टूबर 2022 दिन गुरुवार से लापता होने का मामला केतार थाना में दर्च कराया है। उक्त ब्यक्ती ने आवेदन में उलेक किया है कि 20 सक्टूबर दिन गुरुवार को अपने कारे से भवनात्पूर गया था। जब वापस घर आया तो पत्नी घर पर नहीं थी। इस दवरान आसपास के गाओ में खोजबिन किया साथ ही अपने ससरूराल बागय सोती में भी पता किया जहां उसका कोई अतापता नहीं चल सका। साथ ही किमती जेवर, बैंक पास्बुक, आधार कार्ट, कपड़ा भी घर से गायव है। वहीं उक्त पत्नी ने आरुप लगाते हुए आवेदन में यह भी लिखा है कि मेरी पत्नी ललिता देवी खरंदी थाना चेत्र के तोरे लावा गाउ निवासी राम परवेश कुषवाहा से हाल ही में मुबाइल से बात करते हुए पकड़ी गई थी। इस दोरान पत्ती पत्नी की नोगजोग के समय मेरी पत्नी उक्त मुबाइल फोन को तोड़ कर फ्यक दिये। जिससे सख है कि उक्त बैक्ती ने ही मेर की पत्नी को भगा कर ले गया। पिडित ने लापता पत्नी की केतार पुलिस प्रशासन से खोजबिन करने की गुहार लगाई है। धन्यवाद आप देख रहे हैं गढ़ा द्रिश्टी नूज खबरों के लिए चनल को सब्सक्राइब करें। मारा पता है रंका मुर्ग घंटा घर के पास मेन रोट गड़वा।